मैंने पहले ही कहा था कि मत्यप्रदेश पूरा मोधी में हुआ है और वर्तमान के समय में तो पूरे देश में प्रचंड आनी चल रही खास कर मत्यप्रदेश में हमको मालूम होगा जैसे जानकारी दूँआ आपको के दो प्रत्यासी आपकी जानकारी इस तरह से समझना सब्सक्राटी जो के सदसी ने अपना नामिनिशन वापस लिया या एक तरह से जान करते उनने सरेंडर करते वे फार्म में तूटी करी ताकि कलेक्टर के सिर पर आया और उनने एक तरह से अपना विड्रौ किया दूसरा घोशी तुरूप से तब इनने कहा था कि हमने प्रस और सब लोगों ने का नहीं नगलत किया है अब जब आज कांगरेस के घोशित प्रत्यासी ने सबके साथ प्रते सद्ध्यक्ष की नगरी में फार्म जमा किया और आज विड्रौल के दिन वापस अगर ले लेता है तो अब हम क्या कर सकते हैं कांग्रेस ने घुटने टेके ह साथ हमारे समाजवादी पार्टी ने घुटने टेके वह लड़ना नहीं चाहते हैं उनमें दम नहीं बचा तो उसमें यह लोगतंत्र की ताकत है मोदी जी की लोगप्रिता और भाजपा की जनता के पीछे नीचे तक की जड़े की गहराई है और मुझे जानकारी मिली है कि जो कांग्रेस का प्रत्यासी उसने भाजपा की सदस्ता के लिए आवेदन भी कर दिया है तो हम उसका आवेदन पर विचार कर रहे हैं और हो सकता उसको अगर भाजपा जाइन करना तो कराएंगे भी से लेकिन खास महत्व की बात है कि कांग्रेस का प्रदेश अद्यक्ष जिस नगर में रहता हो उस नगर का प्रत्यासी जिल्ले का प्रत्यासी अगर अपनी लोकसबा की टिकिट लोटा रहा है इसका मतलब है कि कांग्रेस के प्रदेश्च जग्च को और राश्ट्य हद्जच को इस ठीवा देना ची इसके साथ अभी तो दोर हो गए हैं सुना है कि कुछ और रखे हुए इसे ही बंपुर्णी के लिए अपने साथ बता इसा क्यात लाइए चंबल शेत्र से अगला कुछ होने वाला देखे धीरे-धीरे करके लगबग धाई-लाख समाजवादी कांग्रेसी सारे प्रमुक लोग भाजपा में ज्वाइन कर रहे हैं तो मैं त उनस्ची विवनिय प्रकार के पूरुःदायक वाटी जाइन कर चुके हैं तो यह जो पार्टी का बढ़ता व्याप है इस व्याप की छत्री में अधिकांस कांग्रेस के लोग समाईत हो रहे हैं तो हमको तो खुश है कि हमारा परीवार बढ़ रहा है अब यह कांग्रेस क क्या मालवा क्या निमाड क्या महाकोशल क्या मध्द्ध भारत हर जगे से कांग्रेस छोटने तो कांग्रेस के विचार करने